हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Sujeet में। तो दोस्तों, आज हम लोग देखेंगे chemistry के महत्वपूर्ण प्रश्नों को जो हमारे बोर्ड परीक्षाओं में बार-बार पूछे जाते हैं। तो अगर इन प्रश्नों को आप लोग सही से याद कर लेते हैं तो बोर्ड एग्जाम में अब एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा। तो चलिए वीडियो को यहीं से स्टार्ट करते हैं और देखते हैं प्रश्नों को। और सबसे पहले ये बताना चाहते हैं कि आप लोग इस इन प्रश्नों को एक कॉपी पर उतार कर इसे याद जरूर कर लीजिएगा, ताकि आप बोर्ड एग्जाम में इसे यानी कि जो भी प्रश्न आएगा आप सही से उसका उत्तर दे सकते हैं। और यहाँ पे पहला नंबर प्रश्न है कि आरहेनियस समीकरण से आप क्या समझते हैं। इनमें जितने भी प्रश्न आज देखेंगे वो सभी हमारे बोर्ड परीक्षा में तीन से चार बार पूछे जा चुके हैं और इसमें बोर्ड मॉडल क्वेश्चन भी शामिल है। तो आरहेनियस समीकरण एक समीकरण है जो अभिक्रिया के वेग के तापमान पर निर्भर निर्भरता की व्याख्या करता है। तो आरहेनियस समीकरण को हम के बराबर लिख, लिख, लिखते हैं A E minus E A upon R T के द्वारा दर्शाते हैं, जहां के वेग स्थिरांक होता है और ए एक्सपोनेंशियल होता है, तो वहीं टी तापमान होता है और ई ए संक्रियण ऊर्जा होता है और आर गैस स्थिरांक होता है। इतना लिख देते हैं तो आपको दो मार्क्स मिल जाएंगे। डायलिसिस क्या है, तो इसमें देखेंगे डायलिसिस में कि यह कोलाइडी घोल को शुद्ध करने की विधि है। कोलाइडी घोल में अशुद्धि के रूप में क्रिस्टलाइड के कण होते हैं, जिसे घटाने के लिए डायलिसिस का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट नंबर प्रश्न है कि भौतिक अधिशोषण एवं रासायनिक अधिशोषण में अंतर स्पष्ट करें। तो सबसे पहले लिखेंगे कि भौतिक अधिशोषण और रासायनिक अधिशोषण में निम्नलिखित अंतर हैं, और एक तरफ भौतिक अधिशोषण लिखेंगे और दूसरी तरफ रासायनिक अधिशोषण लिखेंगे। और यहाँ पे सबसे पहले देखेंगे भौतिक अधिशोषण में कि यह विशिष्ट प्रकृति का होता है, तो वहीं रासायनिक अधिशोषण में यह अति विशिष्ट प्रकृति का होता है। और यह भौतिक में यह उत्क्रमणीय स्वभाव का होता है, तो वहीं रासायनिक अधिशोषण में यह अनुत्क्रमणीय स्वभाव का होता है, यानी कि विपरीत होता है। और तीसरा देखेंगे यह वंडरवाल्स के कारण होता है, तो वहीं यह रासायनिक आबंध के निर्माण के कारण उत्पन्न होता है रासायनिक अधिशोषण। अब देखेंगे नेक्स्ट प्रश्न कि कोलाइड बनाने की दो विधियों को लिखें। तो कोलाइड बनाने की दो विधियां निम्न है, एक संघनन विधि कंडेंसेशन मेथड और दी है परिक्षेपण विधि डिस्पर्सन मेथड। इतना लिख देते हैं।
और वीडियो अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। डीएनए और आरएनए में अंतर स्पष्ट करें। तो एक तरफ लिखेंगे डीएनए और दूसरी तरफ आरएनए, और सबसे पहले लिखेंगे कि डीएनए और आरएनए में निम्नलिखित अंतर है, ये जरूर लिखिएगा सबसे पहले। तो डीएनए में देखेंगे, डीएनए में उपस्थित पेंटा पेंटोज शर्करा यानी कि डी डी टू डिऑक्सीरा डिऑक्सीराइबोज होती है, तो वहीं आरएनए में उपस्थित पेंटोज शर्करा डी राइबोज होती है। और यह यह पॉलीन्यूक्लियोटाइड की दोहरी श्रृंखला होती है, तो वहीं आरएनए यह पॉलीन्यूक्लियोटाइड की एकल श्रृंखला होती है। और देखेंगे इसमें कि यह स्वयं द्विगुण द्विगुणन कर सकता है, तो वहीं आरएनए के द्वारा बनता है, यह यह डीएनए के द्वारा बनता है आरएनए, तथा स्वयं द्विगुणन नहीं कर सकता है, यानी कि ये दूसरे पर निर्भर है आरएनए। इसके अणु अपेक्षाकृत बड़े होते हैं जिनका अणुभार अधिक होता है डीएनए का। आरएनए में देखें देखेंगे कि इसके अणु अपेक्षाकृत छोटे होते हैं जिनका अणुभार कम होता है। और पांचवा है डीएनए का कि यह पादप विषाणु के लिए आवश्यक आनुवंशिक पदार्थ है, तो वहीं आरएनए की यह यूकैरियोटिक कोशिका के लिए आवश्यक आनुवंशिक पदार्थ होता है। और देखेंगे इसमें प्रश्न है कि गोलाकार व रेशेदार प्रोटीन में अंतर बताएं। तो सबसे पहले लिखेंगे गोलाकार और रेशेदार प्रोटीन में निम्नलिखित अंतर है, और एक तरफ रेशेदार प्रोटीन लिखेंगे और एक तरफ गोलाकार प्रोटीन लिखेंगे। तो रेशेदार में देखेंगे कि यह पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं एक दूसरे के समानांतर होती है, तो वहीं गोलाकार में पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाएं कुंडली के रूप में व्यवस्थित होती है। और दूसरा है रेशेदार में कि ये धागे सदृश संरचना है, तो वहीं गोलाकार में ये गोलाकार संरचना है। ये जल में अघुलनशील होती है रेशेदार प्रोटीन, तो वहीं गोलाकार प्रोटीन ये जल में घुलनशील होती है। इतना लिख देते हैं तो आपको दो मार्क्स मिल जाएंगे। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। इंजाइम क्या है, ये भी हमारे बोर्ड परीक्षा में पूछे गए हैं। इंजाइम एक प्रोटीन अणु है जो सजीवों के अंदर होने वाली जैव रासायनिक अभिक्रियाओं को नियंत्रित करती है। यह नाइट्रोजन युक्त एक कार्बनिक यौगिक है जिसे एक जैव उत्प्रेरक कहते हैं। इसकी क्रियाशीलता उच्च होती है जो ताप एवं पीएच मान में परिवर्तन से घट जाती है। इसमें विशिष्टता का गुण पाया जाता है, अर्थात एक विशेष जैव रासायनिक अभिक्रिया के को संपन्न कराने के लिए एंजाइम की आवश्यकता होता है। इतना लिख देते हैं तो आपको फुल मार्क्स मिल जाएगा। ये 2019 में शायद पूछा गया था पाँच नंबर में।
तो इस साल देखिए किस, अगर पूछता भी है तो ये दो नंबर में अब पूछेगा। तो अब देखेंगे नेक्स्ट नंबर प्रश्न की लायोफोबिक कोलाइड एवं लायोफिलिक कोलाइड में अंतर स्पष्ट करें। तो सबसे पहले लिखेंगे कि लायोफोबिक कोलाइड एवं लायोफिलिक कोलाइड में निम्नलिखित अंतर है और एक तरफ लिखेंगे लायोफोबिक कोलाइड और दूसरी तरफ लायोफिलिक कोलाइड लिखेंगे। तो एक नंबर लायोफोबिक कोलाइड में देखेंगे कि यह टाइडल इफेक्ट शो करता है तो वहीं यह टाइडल इफेक्ट शो नहीं करता है। और दूस, दूसरा है लायोफोबिक कोलाइड में यह घुलनशील नहीं होता है तो वहीं लायोफिलिक कोलाइड यह घुलनशील होता है, यानी कि बहुत ही घुलनशील होता है। इसकी विस्कोसिटी डिस्पर्सन माध्यम के बराबर होता है लायोफोबिक कोलाइड का, और लायोफिलिक कोलाइड का इसका विस्कोसिटी डिस्पर्सन माध्यम से अधिक होता है। इतना लिख देते हैं तो आपको फुल मार्क्स मिल जाएगा। नेक्स्ट नंबर प्रश्न है कि अम्लीय वर्षा क्या है, इसे समझाएं। अम्लों का वर्षा के रूप में गिरना अम्लीय वर्षा कहलाता है। जब अम्लीय वर्षा जमीन पर गिरती है तो जमीन में उपस्थित क्षार का उदासीनीकरण हो जाता है और इसके फलस्वरूप मिट्टी अम्लीय हो जाती है। जो अभिक्रिया है कि S O two plus H two O जब करेगा अभिक्रिया तो H two S O three हो जाएगा और S O three plus H two O करेगा तो H two S O four हो जाएगा और three N O two plus H two O करेगा तो two H N O three और यहाँ पे एन ओ जो बाहर निकल जाएगा। इतना लिख देते हैं तो आपको दो मार्क्स मिल जाएंगे। तो दोस्तों आज का महत्वपूर्ण सेशन यहीं पे ख़त्म करते हैं। तो अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और इस चैनल से नए जुड़े हों तो चैनल को सब्सक्राइब करें और आने वाले पार्ट में इससे भी महत्वपूर्ण सब्जेक्टिव क्वेश्चन लाने वाले हैं, तो वीडियो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।